हम जो तिरलिंक के दारनाथ की कथा सुनाते हैं पावन कथा सुनाते हैं भोले नाथ के दारनाथ में कैसे आते हैं हम कथा सुनाते हैं येशु के जो तिरलिंक कर महमाया को भन येशु के जो तिरलिंक कर महमाया को भन ब्रम्हा जी के मानस पुत्र भक्तों धर्म हुए दक्ष प्रजापति की कन्या से फिर है विवाह किए तक्ष प्रजापति की कन्या का कहे मूर्तीना नर और नारायन नामक फिर पाई दो संता धर्म के घर में फिर थो खुशिया खुशिया ही छाई ते जिवान आतियंत थे दोनो नर नारायन भाई कहते है थे नर नारायन खुद विश्नु अवतार आये वो रिसियों के रूप में अपने धर्म प्रजाप बचपन में ही तप करने बद्री बन जाते हैं पावन कथा सुनाते हैं भोले नाथ के दारे नाथ में कैसे आते हैं हम कथा सुनाते हैं ये शिव के जोतिर लिंग कर मोहमाया को भन ये शिव के जोतिर लिंग कर मोहमाया को भन दोनों भाई स्यू सम्भू की करने लगे भगती दोनों में ही तप करने की थी एक्छा शक्ती बद्रीवन में जाकर दोनों करने लगे तप घोर इंद्र देव का धान गया फिर उन दोनों की ओ सोचा इंद्र देव ने ऐसे कौन तपस भी है सुभक्तों के बचपन से ही बन गए छवी ये है ऐसे ही जो रहेंगे ये अपनी भक्ती में ली एक दिन सिंहासन मेरा आवश्य लेंगे छी उनके तपको इंद्र देव भंग करना चाहते हैं पावन कथा सुनाते हैं भोले नाथ के दार नाथ में कैसे आते हैं हम कथा सुनाते हैं ये सिंह के जो तिर लिंग कर मोहमाया को भं ये सिंह के जो तिर लिंग कर मोहमाया को भं काम देव को इंद्र देव ने फिर है बुलवाया अपना प्रयोजन काम देव को फिर है समझाया धर्ती पर तुम जाओ लेकर अपसराओ को संग नर नारा यड का तप तुम्हे जाकर करना है भं काम देव ने इंद्र देव की अज्या है मानी नर और नारा यड का तप भं करने को ठानी लगे दिखाने काम देव फिर अपनी लीलाए नाच रही है उनके संग में कितनी अपसराओ नर नारा यड का तप भंग वो करना पाते हैं पावन कथा सुनाते हैं भोले नाथ के दार नाथ में कैसे आते हैं हम कथा सुनाते हैं येशु के जो तिर लिंग कर मुह माया को भं येशु के जो तिर लिंग कर मुह माया को भं काम देव भी तप भंग वनका जब करना पाएं इंद्र देव फिर नर नारायड के सनमुख आएं बोले के जो भूल हुई उस छमा आप करना जान सकाना आपको मैं चाहा तप भंग करना आप धर्म के पुत्र है खुद नारायड के स्वैरूप भूल के कारण जान सकाना मैं तो आप करो इंद्र देव की भूल को है नारायड ने माफ किये माफी मांग के इंद्र देव भी स्वर्ग को लोट गएं भोले की भक्ती में फिर दोनों लग जाते हैं पावन कथा सुनाते हैं बोले नाथ के दार नाथ में कैसे आते हैं हम कथा सुनाते हैं ये शिन के जो तिर लिंग कर मोहमाया को भन ये शिन के जो तिर लिंग कर मोहमाया को भन बोले नाथ उनकी भक्ती से हुए बड़े प्रैसन आकर के नर नारायर को दिये साक्षा दर्शन कहने लग भोले के मागो कोई भी वरदान बोले जो तिर लिंग रूप में यहां बिराजो आज जो तिर लिंग के रूप में भोले रहे है यहां बिराज जो तिर लिंग के रूप में जाना जाता है यह आज नर नारायर ने भोले का किया घोर तप है परवत रूप में नर नारायर यहां आज तक है बिसब रूप में आज भी भोले यहां पियाते हैं पावन कथा सुनाते हैं भोले नाथ के दार नाथ में कैसे आते हैं हम कथा सुनाते हैं येश्म के जो तिर लिंग करे Antrag मुहमाया कुवम येश्म के जो तिर लिंग करे मुहमाया कुवम रूप बैल का भोले ने लिया कैसे अपना बना महभारत के समय के भगतो ये है एक कथा कौरों और पन्डों में जब भारी युद्ध हुआ पन्डों ने तो सभी कौरों को है हरा दिया धर्म युद्ध है जाता कहां ये धर्म की विजय हुई पाँचों पन्डों ने किन्तु भाईयों की हत्या की पाप लगा हत्या काखे से मुक्त हुआ जाए भोले नाथ की शरन में पाचों पांडों है आए किन्तों भोले उन्हें न दर्शन देना चाहते हैं पावन कथा सुनाते हैं बोले नाथ के दारे नाथ में कैसे आते हैं हम कथा सुनाते हैं ये शिनके जोतर लिंग करे मुहमाया को भन ये शिनके जोतर लिंग करे मुहमाया को भन भोले नाथ तो पंडों से है ऐसे रुष्ट हुए पाँचों पंडों में से किसी को दर्शन नहीं दिये भोले नाथ की गृपा वह तो चाहते थे पानी भोले के दर्शन करने की मन में थी ठानी भोले नाथ को आकर के काशी में मनाए है किन्तू रूठ के भोले बद्री नाथ में आए है बद्री नाथ में आकर वो तो बैठे ध्यान लगाए उनसे रूठ के भोले है के दारे नाथ में आए किन्तु पांडों के पीछे पीछे आते हैं पावन कथा सुनाते हैं भोले नाथ के दारे नाथ में कैसे आते हैं हम कथा सुनाते हैं ये शुन के जो तिर लिंग कर मुहमाया को भन ये शुन के जो तिर लिंग कर मुहमाया को भन के दारे नाथ में आ करके किया फिर तोन होने ध्यान किन्तू भोले वहां से भी हो गए है अंतर ध्यान एक बैल का रूप दिया भोले ने अपना बनाए चरने के लिए कई कई पसुों के बीच में आए जान गए थे बंड़ों पर पहचान न पाते हैं अपने कद को उचा फिर तो भीम बढ़ाते हैं अपनी टांगों के नीचे से पशु को दिया गुजार भोले नीचे आने को पर नहीं हुए तैया यहीं है भोले नाथ भीम पहचान ही जाते हैं पावन कथा सुनाते हैं भोले नाथ के दार नाथ में कैसे आते हैं हम कथा सुनाते हैं ये सुके जो तिरलिंग कर मुहमाया को भन बैल रूपी भोले को पकड़ने भी मजो आने लगे भोले नाथ तो धर्ती के हैं बीच समाने लगे पीठ पकड़के भी मिने उपर उठाना चाहा है किन्तु पीठ का भाग है बस हाथों में आया है इच्छा शक्ती से उनकी भोले हो गए प्रैसन पाँचों ही पंड़ों को दे दिये साख्छा दर्शन पाप मुक्त कर दिये सभी और दिया स्वर्ग का रास्ता प्रिसब रूपी पीठ को आज भी यहां है पूजा जाता जो तिर लिंक के दारनाथ इसे लोग बुलाते हैं पावन कथा सुनाते हैं भोले नाथ के दारनाथ में कैसे आते हैं हम कथा सुनाते हैं ये सुके जो तिर लिंक कर मुहमाया को भन ये सुके जो तिर लिंक कर मुहमाया को भन बैल की पीठ के जैसा है जो तिर लिंक का आकार दर्शन मात्र से भक्तों के सपने हो ते साकार पाप मुक्त यहां आकर सारे प्राडी हो जाएं एक बार के दारनाथ मंदिर में जो आएं हंस राजरल हन भी जाता है दर्शन करने था महिलेते हाथ है भोले लगे जो हम गिरने के दारनाथ की महिमा वर्णन करता डिय अश्पान फोजी सुरेस कभोले नाथ है रखते सदा खया अग्यानी को भी ग्यानी तो आप बनाते हैं पावन कथा सुनाते हैं बोले नाथ के दारनाथ में कैसे आते हैं हम कथा सुनाते हैं ये शिव के जो दिर लिंग करनो हमाया गोभन ।